शिवनाथ नदी में पाँच लोगों की डूबने से मौत। शिवनाथ नदी में पाँच लोगों की डूबने से मौत। ये कोई बड़ी बात नहीं होगी अगर मैं ये कहूँ, तीन लोगों की पहले से डूबने से मौत हो चुकी है, दो लोग मैंने अपने नंबर में इजाफा कर दिया है। उसका कारण ये है कि तस्वीर जो आप देख पा रहे हैं और जो हम हकीकत में यहाँ पर आकर के देख पा रहे थे, वो बिल्कुल हूबहू ये साबित करती है कि कोई बड़ी घटना नहीं होगी अगर दो लोग और डूब जाएं। जिस तरह से तस्वीरों में आप देख रहे हैं, लोग नाच रहे हैं, यहाँ पर खेलने आए हैं, ये कोई खेलने की जगह है? ये पब्लिक की जिम्मेदारी नहीं होती। जब कोई डूब जाएगा तो लोग पुलिस को, पुलिस के ऊपर आरोप लगाएंगे कि पुलिस यहाँ प्रोटेक्शन नहीं देती है। हम खुद यहाँ पर आकर के राग अलापेंगे कि यहाँ पर कैमरा नहीं लगा है, सुरक्षा के मद्देनज़र कोई व्यवस्था नहीं है। किस सुरक्षा के मद्देनज़र पुलिस बार बार व्यवस्था करती रहेगी? क्या आपके अंदर, क्या पब्लिक के अंदर इतना दिमाग नहीं है? मौसम का आनंद लेने के लिए, मौसम का मिजाज जानने के लिए आप लोग शिवनाथ नदी आते और उसके बाद भीतर जाते हैं, नहाने की कोशिश करते हैं और उसके बाद बह जाते हैं। उसके बाद कहीं आपकी बॉडी किसी और पतवार के पास मिलती है, उसके बाद मछुआरा वहाँ से आपको डूब के निकालता है। किस तरह की स्थिति लगातार बरकरार है? ये जिम्मेदारी किस तरह की जिम्मेदारी है? पब्लिक की जिम्मेदारी नहीं बनती इसमें। आप देखिए, मैं इस वक्त यहाँ पे हूँ, ये छोटा पुल है जो कुछ दिन बाद पूरी तरह डूब जाएगा। ये आप तस्वीरों में देख रहे होंगे, शिवनाथ नदी वैसे भी जिस जहाँ मैं खड़ा हूँ वहाँ से तीन सीढ़ी और आगे है, तीन सीढ़ी और डूब चुका है, आगे और डूब जाएगा। मोगरा बैराज का पानी छोड़ा जाएगा, तमाम डैम का पानी छोड़ दिया जाएगा। उसके बाद पानी जो उफान पे रहेगा उसकी भी तस्वीर देखने के लिए लोग यहाँ पे आएंगे, मज़े लेने आएंगे। मज़े के चक्कर में कितने सजे हो जाते हैं ये शायद आप लोग को भी, वो जो चले जाते हैं उनको तो पता नहीं होगा, उनके परिवारों को पता होगा, लेकिन जो बचे हुए हैं, जिनकी ज़िंदगी अभी है, जो कुछ करना चाहते हैं, जो ज़िम्मेदार नागरिक हैं शहर के, जिनको लगता है कि वाकई ये सारी चीज़ें ठीक नहीं हैं, वो मौसम का मिजाज जानने के लिए तो ना आए, वो भी उस समय ना आए जिस समय इस तरह की दिक्कतें होती हैं, इस तरह नदी के किनारे तो बिल्कुल ना आए। अब आप बोलेंगे कि मैं भी नदी के किनारे खड़ा हूँ, आना पड़ता है। अगर गंदगी में लोग हैं तो गंदे में उतर के समझाना पड़ता है। और मुझे पता है कि मैं इतना बड़ा कोई पत्रकार नहीं हूँ कि मेरे बात से आप समझ जाएंगे या फिर लोग लौट जाएंगे, लेकिन फिर क्या होगा, रूटीन की तरह मैं फिर खबरें सुनाने आऊँगा। दो लोगों की डूबने से मौत हो गई और उसके बाद दो दिन बाद डेड बॉडी निकाली गई, पुलिस ने यहाँ व्यवस्था नहीं की है, फलान ढिकान। पुलिस पे तोहमत मरते मरते पता नहीं कितने लोग मर जाते हैं और कितने लोग अपने अपने घर जाते हैं।
किसी को कोई परिणाम नहीं मिलता, कोई रिज़ल्ट नहीं, और ख़ुद भी लोग इसके लिए सचेत नहीं रहते कि वो जहाँ जा रहे हैं, जिस चीज़ के लिए जा रहे हैं, वो कितनी भयावह है। ये नदी है, इसकी गहराई नापने के लिए जा रहे हैं आप। फ़िल्मों में कई तरह के डायलॉग होते हैं कि समुंदर की गहराई उसके भीतर जाए बगैर पता नहीं चलती। नदी की गहराई के जानने के लिए आप नदी में जाइए, आप ऊपर ही नहीं आ पाएंगे, पता नहीं कौन सी गहराई में चले जाएंगे। जो चीज़ें चेतावनी के लिए बोर्ड लगाए जाते हैं, वो बोर्ड लोगों को समझ नहीं आता। बोर्ड लगाने से और बोर्ड के लिए समझाइश देने से भी जब लोगों को समझ ना आए तो इस तरह से समझाना पड़ता है। अभी तक तीन लोगों की मौत हुई है। दो दोस्त Bhilai से आए थे, एक महासमुंद में पढ़ता था, वो आया हुआ था। ये दोस्त सिर्फ इसलिए आए थे कि मौसम का मिजाज जानने के लिए। मौसम का मिजाज जानने का ये समय है। एक दूसरे से एक दूसरे से जैसे ही थोड़ा सा मौसम चेंज होता है, Instagram पर रील्स वगैरह बनने लगते हैं, ड्रोन उड़ने लगते हैं, रील्स बनने लगती हैं, तरह तरह के मैसेज आने लगते हैं, लोग पहुंच जाते हैं शिवनाथ नदी। और क्या होता है, धीरे से कोई फिसला और सीधा अंदर। ये चीज़ें ठीक नहीं हैं। जिम्मेदार हो गए हैं, बहुत सारी चीज़ों को जानने समझने लगे हैं। ऐसा तो नहीं है कि हाथ में अंगूठा लिया चूसते चूसते आप यहाँ पर आ जाते हैं, ऐसा तो नहीं है, है ना? माँ की गोद से उतरते हुए सीधा तो नहीं आ जाते। इतने तो आप समझदार हैं, कोई ज़बरदस्ती दोस्त आपको बैठा करके बाइक पे तो नहीं लाता होगा, है ना? भाई कोई कपल बिना एक दूसरे की अनुमति से तो यहाँ नहीं आते होंगे। क्या करने आते हैं आप यहाँ? भाई आइए, ऐसा नहीं है, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप मत आइए। अब बोलेंगे आप मैं ज्ञान दे रहा हूँ, ज्ञान देने की ज़रूरत है। आप यहाँ से पार करना हो तो पुल है, पुल से पार करिए और सीधा चले जाइए। इतना करीब आने की ज़रूरत नहीं है, नदी है, है ना? घर का कोई वॉशरूम नहीं है, घर का कोई ऐसा कोई जगह नहीं है जहाँ पर गए और आराम से वापस आ गए। नदी है, डूब जाएंगे तो आपकी जान चली जाएगी, मर जाएंगे। सीधे तौर पे बोलूँ तो, ज़्यादा घुमा फिरा के बोलूँगा तो हो सकता है सजावट लगे, इसलिए सीधे तौर पे कि अगर भीतर जाएंगे तो मर जाएंगे। उसके बाद जो स्थिति होगी वो आपके माँ बाप को ज़्यादा झेलनी पड़ेगी और उसके बाद खबरों में एक कॉलम की खबर लग जाएगी और न्यूज़ चैनल में ब्रेकिंग की पट्टी चल जाएगी, बस यही होगा। उसके बाद आपके दोस्त और आपके चाहने वाले भी आपको भूल जाएंगे। इसलिए ज़िम्मेदारियों को ना भूलिए, ज़िम्मेदार बनिए, शहर के ज़िम्मेदार नागरिक हैं। तो इन सब चीज़ों से और भी लोगों को ये चीज़ बताइए कि भैया नदी है, अगर डूब गए तो कहीं के नहीं रहेंगे। उफान और बढ़ेगा, मोगरा बैराज से पानी छोड़ा जाएगा, पानी छोड़ा जाएगा तो शायद ये पुल भी डूब जाए जैसे पिछले बार डूबा था। इस बार क्या व्यवस्था की गई है वो भी हम आपको दिखाएंगे। पिछले पिछले बार एक गांव में हम आ, हमने दिखाया था कि गांव में जिस तरह से आ, पूरा गांव डूब गया था। उसके बाद गांव डूबने के बाद जल स्तर इतना बढ़ा था कि जो पानी की टंकी है उस पर से जा कर के रिपोर्टिंग करनी पड़ी थी। तो वैसी स्थिति क्या फिर से बन सकती है क्या? क्या पिछले बार से जो प्रशासन ने कोई सबक लिया है क्या कि पानी अगर इतना बढ़ जाएगा तो क्या होगा? ये सारी चीज़ें दिखाएंगे, ये सारी ज़मीनी हकीकत से आपको रूबरू कराएंगे। शुक्रिया।